लखनऊ में छह साल की बच्ची की दुष्कर्म के बाद निर्मम हत्या के मामले में पुलिस ने तेजी से कार्रवाई करते हुए आरोपी को फांसी के फंदे तक पहुंचा दिया है। court ने मामले में तेजी से सुनवाई करते हुए सिर्फ चार महीने में आरोपियों को मृत्युदंड की सजा दी है। दरअसल 15 सितंबर को 2019 को लखनऊ के कमिश्नरी मोहल्ला थाना सआदतगंज में एक छह साल की बच्ची का अपहरण और दुष्कर्म हुआ था और हत्या कर दी गई थी, जिसके बाद पुलिस ने मामले में तेजी से कार्रवाई करते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। केस को उच्च प्राथमिकता पर लेते हुए पुलिस ने न्यायालय के में समक्ष प्रस्तुत किए, जिसके बाद court ने मामले में तेजी से सुनवाई करते हुए आरोपी को फांसी की सजा सुना दी है।
यह घटना 15 सितंबर 2019 की है, जब एक छोटी बच्ची, छः वर्षीय बच्ची की गुमशुदगी लिखी गई थी और सब्सिक्वेंटली उसकी डेड बॉडी पाई गई थी एक घर में। विद इन 24 आवर्स इसमें अभियुक्त की गिरफ्तारी की गई थी और छः दिन के अंदर ही इसमें चार्जशीट फाइल की गई थी एंड उसके उपरांत इसमें एनएसए भी लगाया गया था। और इसी का नतीजा था कि पैरवी इतनी अच्छी की गई इसकी और इन सभी एविडेंस को court में प्रोड्यूस किया गया that the court appreciated everything that we produced और विद इन फोर मंथ्स इसमें मृत्यु की सज़ा दी है माननीय न्यायालय ने।
तो ये चार महीने के अंदर ही court ने फांसी की सजा सुना दी है। एक तरीके से मिसाल पेश की गई है। लखनऊ का ये मामला, जैसे आप देख सकते हैं कि छह साल की बच्ची के साथ दुष्कर्म हुआ था, जिसके बाद उसकी निर्मम हत्या कर दी गई थी। मामले में पुलिस ने तेजी से कार्रवाई करते हुए आरोपी को फांसी के फंदे तक केवल चार महीने में ही पहुंचा दिया। court ने भी मामले में तेजी से सुनवाई करते हुए सिर्फ चार महीने में आरोपियों को मृत्युदंड की सजा सुना दी। दरअसल 15 सितंबर को 2019 में लखनऊ के कमिश्नरी मोहल्ला थाना सआदतगंज में एक छह साल की बच्ची का अपहरण और दुष्कर्म के बाद हत्या करने का मामला सामने आया था, जिसके बाद पुलिस ने मामले में तेजी से कार्रवाई करते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर लिया था। केस को उच्च प्राथमिकता पर लेते हुए पुलिस ने न्यायालय में समक्ष प्रस्तुत किए, जिसके बाद court ने मामले में तेजी से सुनवाई करते हुए आरोपियों को महज चार महीने में ही फांसी के फंदे की सजा सुना दी है। तो ये आ, काफी अहम बात है और एक, एक तरीके से देखते हैं जिस तरीके से court ने मिसाल कायम की है कि दुष्कर्म के मामले में केवल चार महीने के अंदर ही फांसी की सजा सुना देना काफी बड़ी बात होती है। वहीं दूसरी तरफ हम यहाँ पे जो सिस्टम है यानी कि पुलिस सिस्टम है, इसको भी लेकर उनकी तारीफ करेंगे कि केवल चार महीने के अंदर ही न्याय दिलाया गया है।